नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों आधार कार्ड के साथ हम कितना बैंक को लिंक कर सकते हैं और कैसे लिंक कर सकते हैं, और दोस्तों हम कैसे पता कर सकते हैं कि मेरा आधार कार्ड के साथ कितना बैंक लिंक है और कौन-कौन सी बैंक लिंक है। तो दोस्तों अगर आप चेक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना होगा। इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले हम चेक करते हैं कि मेरा आधार कार्ड के साथ कितना बैंक लिंक है और कौन-कौन सी बैंक लिंक है। चेक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है UIDAI, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है UIDAI, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले दोस्तों इस प्रकार से आपको नीचे आना है और एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा आधार सर्विस, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से आपको नीचे आना है, इस प्रकार से आपको नीचे आना है और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा आधार लिंकिंग स्टेटस और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा check Aadhaar bank linking status, इस वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगला पेज इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा तो इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप कर देना है। उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड कर दिया गया है और उस ओटीपी को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम ओटीपी को यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ओटीपी को टाइप कर दिए हैं। चलिए सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से स्टेटस यहाँ पे ओपन हो जाता है। दोस्तों सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल जाएगा आपका आधार नंबर देखने के लिए मिल जाएगा और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा बैंक के नाम, यही बैंक जो है कि आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए एक ही बैंक यहाँ पे लिंक है और दोस्तों ये बैंक जो है कि इनएक्टिव है या फिर एक्टिव है, तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से स्टेटस देखने के लिए मिल रहा है। और दोस्तों ये बैंक जो है कि एक्टिव है, यानी ये जो बैंक आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है ये बैंक जो है कि चालू है। और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा किस डेट में आपका बैंक के साथ आधार कार्ड लिंक हुआ है, इस डे, इसका डेट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब दोस्तों आपके मन में एक प्रश्न उठ रहा है कि जितना भी अकाउंट को ओपन करवाया हूँ आधार कार्ड देकर ही ओपन करवाए हैं, तो जितना भी बैंक है सभी बैंक में तो आधार कार्ड मेरा लिंक होगा। पर दोस्तों यहाँ हम आपको बतला देते हैं कि हाँ आपके जितना भी बैंक है सभी में आधार कार्ड लिंक है, पर दोस्तों जब आप ऑनलाइन अगर स्टेटस चेक करते हैं कि मेरा आधार कार्ड के साथ कौन सी बैंक लिंक है, तो दोस्तों इस प्रकार से आपका बैंक शो करता है। तो दोस्तों यही बैंक जो है कि आपके आधार कार्ड एनपीसीआई से लिंक है और इसी बैंक में डीबीटी के माध्यम से पैसा ट्रांसफर किया जाएगा। अगर सरकारी पैसा अगर आपको मिलने वाला होगा तो इसी बैंक में आपको मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्लियर कर देते हैं कि आधार एनपीसीआई एक ही बैंक में लिंक किया जाता है। अगर आप इस बैंक को हटाकर दूसरा बैंक लिंक करना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस बैंक का जो मैनेजर है उनके पास आपको जाना होगा, यानी अपना मेन ब्रांच में जाना होगा। उस ब्रांच में जाकर दोस्तों आपको एक फॉर्म को फिलअप करना होगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करके जमा करना होगा। उस बैंक से जो है कि आपको आधार एनपीसी को हटा दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो बैंक को आप लिंक करना चाहते हैं आधार कार्ड के द्वारा, उस बैंक में आपको जाना होगा ब्रांच में। वहां पे दोस्तों आधार ई केवाईसी का फॉर्म आपको मिलेगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करके आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो है कि आपके बैंक के साथ जो है कि आधार npci Link कर दिया जाएगा 24 घंटा के अंदर। और दोस्तों फिर जो भी सरकारी पैसा होगा डीबीटी के माध्यम से जो भी पैसा आपको मिलेगा फिर इसी बैंक में आपको मिलना शुरू हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।